नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको आयुर्वेद के कुछ स्वर्णिम सूत्र बताऊंगा जिनके मदद से आप पूर्णतः स्वस्थ, हिष्ट-पुष्ट और दीर्घायु जीवन व्यतीत कर सकते हैं। पहला, हमेशा ब्रह्म मुहूर्त में अर्थात चार से पाँच बजे सुबह उठने की आदत डालिए। इस समय प्रकृति मुक्त हस्त से आपको स्वास्थ्य, प्राणवायु, प्रसन्नता, मेधा और बुद्धि की वर्षा करती है। दूसरा, बिस्तर से उठते ही मूत्र त्याग करना चाहिए। उसके बाद बिना मुंह धोए या बिना कुल्ला किए दो से तीन गिलास पुराना पानी, ठंडा पानी पीने की आदत डालिए। इससे आपको सिर दर्द, एसिडिटी, कब्ज़, मोटापा, ब्लड प्रेशर, नेत्र रोग, इंडाइजेशन सहित अनेक रोगों से आपको बचाव होगा। तीसरा, स्नान सदा सामान्यतः शीतल जल से करना चाहिए। स्नान के समय सर्वप्रथम जल को सिर में डालना चाहिए। ऐसा करने से मस्तिष्क की गर्मी पैरों से होते हुए निकल जाती है। चौथा, दिन में दो बार मुंह में जल भरकर नेत्रों को शीतल जल से जरूर धोना चाहिए। इससे आपको नेत्र रोग से बचत होगी और नेत्र की आपकी दृष्टि मजबूत होगी। पांचवा, नहाने से पहले, सोने से पहले और भोजन के बाद मूत्र त्याग अवश्य करना चाहिए। यह आदत आपको कमर दर्द, पथरी और मूत्र संबंधी सारे रोगों से बचाएगी। छठवां, सरसों, तिल या अन्य औषधि तेलों से आपको रोज मालिश करनी चाहिए, जिससे वात विकार, बुढ़ापा, थकावट आदि जैसे रोगों से आपको मुक्ति मिलेगी। आपकी त्वचा सुंदर, दृष्टि मजबूत और शरीर पुष्ट होगा। सातवां, शरीर की क्षमता अनुसार प्रातः आपको भ्रमण, योग, व्यायाम, प्राणायाम जरूर करना चाहिए। आठवां, इंडाइजेशन, कब्ज, अजीर्ण, मोटापा जैसी बीमारियों से अगर आप बचना चाहते हैं तो भोजन के एक घंटा पहले और एक घंटा बाद तक जल का सेवन न करें। भोजन के साथ भी जल नहीं पिएं। अगर आपको ज़रूरत है भोजन के बीच में जल का तो आप घूट घूट करके कुछ घूट पी सकते हैं। नौवां, दिन भर में कम से कम चार से पाँच लीटर जल थोड़ा थोड़ा करके ज़रूर पीना चाहिए। दसवां, भोजन के बाद वज्रासन में कम से कम दस मिनट ज़रूर बैठें और बाईं करवट दस मिनट ज़रूर लेटें। भोजन के तुरंत बाद दौड़ना, तैरना, नहाना, मैथुन करना अर्थात सेक्स करना यह स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक माना गया है, तो भोजन के तुरंत बाद इन क्रियाओं को ना करें। भोजन कर भोजन करके तत्काल सो जाने से पाचन शक्ति का नाश होता है, जिससे कि आपको अजीर्ण, कब्ज, एसिडिटी, इंडाइजेशन जैसे अनेक बीमारियां होती है। इसलिए शाम का भोजन सोने से दो घंटे पहले करें।
और सुपाच्य भोजन करें। शरीर एवं मन को तरोताज़ा एवं क्रियाशील रखने के लिए औसतन छः से सात घंटे की नींद जरूर लें। गर्मी के अलावा अन्य ऋतुओं में दिन में सोने और रात्रि में अधिक देर तक जगने से शरीर में भारीपन, ज्वर, जुकाम, सिर दर्द आदि की समस्या हो सकती है। दूध के साथ दही, नींबू, नमक, तिल, उड़द, जामुन, मूली, मछली, करेला आदि का सेवन भूल कर भी ना करें, इससे आपको त्वचा संबंधी रोग हो सकती है। स्वास्थ्य, स्वस्थ और अच्छा स्वास्थ्य चाहने वाले व्यक्ति को मल, मूत्र, शुक्र, अपान वायु, वमन, छींक, डकार, जम्हाई, प्यास, आंसू, नींद जैसे वेगों को उत्पन्न होते ही उसे कभी भी रोकना नहीं चाहिए और इसे शरीर से बाहर निकाल देना चाहिए। रात्रि में सोने से पूर्व दांतों की सफाई, नेत्रों की सफाई एवं पैरों को शीतल जल से धोकर ही सोना चाहिए। रात्रि में शयन से पूर्व अपने किए गए कार्यों की समीक्षा जरूर करें, अगले दिन की कार्य योजना बना लें। उसके बाद आप गहरी और लंबी सहज श्वास लेकर शरीर को और मन को शिथिल करके सो जाएं। शांत मन से अपने दैनिक क्रियाकलाप, तनाव, चिंता, विचार आदि को छोड़ते हुए निश्चिंत होकर निंद्रा की गोद में जाएं। तो आप आयुर्वेद के इन नुस्खों को और स्वर्णिम सूत्रों को अपनाएं और पूर्णतः स्वस्थ दीर्घायु रहें। धन्यवाद।